ऐसा जवाब दिया भारत ने पाकिस्तान की दृष्टा का दो हिस्सों में बट गया वो जो गीत गाता था खंता का जी हाँ आज की पंक्तिया वी रस्ता से परिपून हैं आप से आग रहे हैं आप हमारे चनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक, सेयर और उसका अच्छा अच्छा कमेंट करना न भूलें तो सुरू करते हैं ऐसा जवाब दिया भारत ने पाकिस्तान की दिश्ता का दो हिस्सों में बट गया वो जो गीत गाता था करनता का अपने पूरा और पश्चिम के हिस्सों को एक करने की चाहत में वो चाहता था भारत को बाठना अपनी दुस्ताहसी सरारत में जो सपन देख रहा था सपलता का, अपनी बुध्धी की जड़ता का, दो हिस्सों में बढ़ गया वो जो गीत गाता था खंता का तीन दिसंबर 1971 वो जब उसने बंबर साय धोके से भारत ने भी दिया प्रती उत्तर अपने सहास अनोके से तेरे दिन में धून चटाई ये था प्राक्रम निरता का दो हिस्तों में बट गया वो जो गीत गाता था अखंता का तीनों सेनाओं ने अपने सहास से कमर तोड़ी पाकिस्तानी सेना की हतियार छोड़ वो भुटनों पर आ गए वो भारत के वीरों की सुन देला थी जिस घटना ने बदला नक्सा पाकिस्तानी उतंता का दो हिस्तों में बट गया वो जो गीत गाता था खंता का सोले दिसंबर को जब विजय का परचम लहराया भारत ने तब साकार रूप लिया देश बनकर बांगला देश की आठ ने नब्बे हजार सैनिक भी समचे अपने भारत ने में भार किया मानवता का दो हिस्तों में बट गया वो जो गीत गाता था खंता का भारत की सेना का ये सोले सदा रहेगा अजर अमर जब तक रहेगा बंगला देश विस्व नक्से में दर्श्टि गोचर सात रहेगा बड़ा प्रमान पाकिस्तान की फलता का दो हिस्तों में बट गया वो जो गीत गाता था खंता का ऐसा जवाब दिया भारत ने पाकिस्तान की दृष्टा का दो हिस्चों में बढ़ गया वो जो गीत गाता था कंटा का आसा है आपको वीवरस की पन के पसंद आयोंगी आपका वीडियो पन तक देखने के लिए भबो धन्यवाद मिलते हैं एक वोर नई रचना के साथ